जय शियराम मेरे भाईयों आज का मेरा जो एक छोटा सा ब्लॉग है मतलब छोटा ही रखाया मैंने जो कि कल मैं जिस पर हेर कट करा के आया था उसकी बहुत समस्यां थी कि बहुत गरीब है वो और जो कि मैं आपको इस वीडियो में के माध्यम से आपको देखाऊंगा प्लीज को उसकी कुछ मदद कर पाएं जो कि इनकी बात चीट से मेरे को पता चला इनकी आला सुनके के भाईया इतने गरीब हैं कि बिचारें की दो जवान लड़कियां हैं 20 साल की एक उससे चोटी उनकी साधी गंदी है मेरी आप सब से एकी निवेत दने हैं अगर भाईया आप ल सामने जो कि देशी अंगरेजी सराप के दुकान भी हैं में सामने और इस सरकारी पेटल पंप है इसके सामने अगर इनकी कोई मदद कर पाए बाई साब चाहते संबेलन से हो जाए कैसी हो जाए आप लोग इनकी की मदद कर पाओ मेरा तो प्रयास रहाए कर आप मैंसे कोई अगर वीडियो देख रहा हो मसद कर पाओ उनके पास बिल्कुल आके संपर कर रहा है बहुत गव आदमी यार इनको मैंने सौर पे दिये बहुत पचास रुपर लोटाने बहुत जिद करी लेकिन मैंने नहीं लिए क्योंकि बहुत अच्छे हैं प्लिज आप लोग कोई भी अगे इनकी यह कौन सा एरिया लगता है यह बैसे क्या बोलता है कंपू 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 सिकंदर कंपू है और सरकारी वो पेटल पंबा उसके बगल से सामने इनकी दुकान है दुकान नहीं है आपको दिखा दे रहा हूं क्या है एक चोटी सी यह ठीला लगाते एक टूडी लहीं से काम करते हैं पूरा ओर मात्र कटिंग के 20 रूपया 30 रूपया लेते हैं और और सेविंग कर दे ले 20 रूपया डोल पचास रूपया जो समय भी माले लोग आते हैं उसके दएक कोई को नहीं देता है और हो सकता है यहाहि दées के 끝शेंक कोनेकी मदद कर देना बाजि लोग इनको दाड़ागरी बताते हैं दारूपी के आते हैं दाड़ी बनाव पैसे देके नहीं जाते हैं और विचारा गरीव आदमी इससे जाद है वह सीधा बिलकुल यह इतने सीधे हैं कर बोल भी नहीं पाते हैं यह ग्वालियर जो कि हमारे MP में पड़ता है MP के अंदर आ प्रफीर पाटक जी यहां के उनका चेतर लगता प्रफीर पाटक जी के छेतर लगता जो के कंग्रेस के बेदायें और बस आप लोग इनके लिए कर्दों के कोई प्लिज भाई यह सब मदद करो इनकी यह नहीं को इनकी बिल्कुल मदद करें इनकी लड़िकों की साधी के लिए बहुत बहुत धन्दवाद जैसी आप